सेमसंग एट्विंटी एस ऑटो ब्राइटनेस नोट वर्किंग प्रॉब्लेम नमस्कार दोस्तों सब्सक्राइब सभी का तेकर आज यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने डिवाइस में ऑटो इसलिए यूज़ करते हैं कि हमारा जो ब्राइटनेस से वह ऑटोमेटिक इंक्रीस याड फिर दिक्रीस होते हैं ठीक है आपके लाइटनिंग के इसाब से मन दीजा आप घर के अंदर पर तो आपके लाइट जो है अगर आप अंधिरा पर तो थोड़ा सा डिक्रीस होगा अ आप जहां कई भी जा रहा है ब्राइटनेस से हमें चेंजस कुछ भी नहीं हो रहा है अगर ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप इस वीडियो के सारा अंतक बने रहे हैं सारे साथ दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बैल आइकोन को क्लिक करें यहां पर ईसको जो ऊतो ब्राइटनेस का प्रॉब्लम है कि उसके लिए दोस्तों आपको एक चीज़ से करना है डीवाइस स्तोरेच में जितने में जांट फाइल खेश ठीक है उन सब को क्लियर कीजिए जब उसके लिए दोस्तों आप जा सकते है यहां पर बेटरी and डिवा आपको दोस्तों यहाँ पे free app कर देना है ठीक है और दोस्तों अगर आपको कुछ और तरीका भी आते हैं अपने device खेश को clear करने का तो आप वो भी कर सकते हैं यह करने के बाद दोस्तों अब अपने setting अब अपने device को restart कीजिए ठीक है device को restart कीजिए डिस्प्ले के option पे जाईए डिस्प्ले में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है adaptive brightness उसको select करना है adaptive brightness को select करने के बाद दोस्तों आपका auto brightness on हो जाएगा ठीक है आपका auto brightness on हो जाएगा and then दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते कैसे यह काम करते हैं थे इस तरह के से तो ऑ सब्सक्राइब करेंग करेगा लेकिन दोस्तों मान לי jave on क्या हुआ हुआ है लेकिन फिर भी काम हुए अपने मोबाइल पेटर्ण पास्वोर्ट पीन जो भी आपने एट किया हुआ है उसको भर दीजे उसको भरने के बाद दोस्तों आपने मोबाइल को रिश्टार्ट करते हुए चेक करके देखे प्रॉब्लेम आपका फीक्ष्ट हो जाएगा ठीक है तो उससे दोस्तों स बाते हैं तो ठीक है अगर उसके बाद भी प्रॉब्लेम सौल्ट नहीं हो रहा है तो सेटिंग बर जाए तो फ़ेठेट करें कि की दोस्तों को ये अब को यूज कर सकते हृँ और दोस्तों दोस्तों आप यहापिये भी कर सकते हैं ब्राइथ निजा जो है दो sensor ठीक है तो आप दोस्तों Auto brightness का जो application है उसको भी install करके यूज कर सकते या पर कई सरे application सब को मिल जाएगा जो भी आपको पसंद है आप उसको use कर सकते install करके ठीक है तो आप ठाट पटे application भी यूज कर सकते लेकिन दोस्तों जो मेंने आपको solution दिया है उसके मदब से problem definitely solve हो जाएगा उमीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद होगा thanks for watching